हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से आप सभी के अपने YouTube channel Dear Guruji पर बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस क्लास में आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों को लेकर मैं आ चुका हूं। तो आप सभी लोगों से इतना रिक्वेस्ट है कि यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, जिससे कि आने वाले क्लास के नोटिफिकेशन आप सभी को आसानी से मिल जाया करें। तो चलिए दोस्तों, आज की इस क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। जितने भी लोग यहाँ पर नए हैं वो लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। और आप लोग क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, जिससे कि और भी लोग इसमें जुड़ सकें, ठीक है। अयोध्या, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट और है कि क्लास को बीच में बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि हर एक प्रश्न आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखना है यहाँ पर हर एक प्रश्न आपको, हर एक प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से कौन कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण है? आप सभी लोग बताने का प्रयास कीजिए कि निम्नलिखित में से कौन कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण है, वो आपका राइट आंसर यहाँ पर क्या है आप सभी को बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है ऑप्शन नंबर तीसरे को, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। ऑप्शन नंबर तीन आपका क्या है, जल गैस। जी हाँ, निम्नलिखित में से कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण क्या है, जल गैस है। तो जितने भी लोगों ने ऑप्शन नंबर तीसरे को बताया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाइड्रोजन के स्थान पर गुब्बारे में इस्तेमाल गैस कौन सा है? बताइए, हाइड्रोजन के स्थान पर जो गुब्बारे में इस्तेमाल गैस होता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि गुब्बारों में जो है हाइड्रोजन के स्थान पर हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है। हाइड्रोजन के स्थान पर किस गैस का? तो हटेरी आप सभी लोग देख सकते हैं, हीलियम गैस यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों को पता होगा कि बचपन में आप लोगों ने जो शीशे की, शीशे की एक स्टिक जैसी रहती थी, उसमें चमकीले चमकीले पानी भरे रहते थे, ठीक है, उसमें भी इस गैस का यूज होता था। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, अब आप सभी लोग बताने का प्रयास कीजिए कि निम्नलिखित में से किसके उत्सर्जन से समभारिक का निर्माण होता है? तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है ऑप्शन नंबर तीन को, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ध्यान से देखिए, बीटा किरण आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्नलिखित में से सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो सबसे अधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो यहाँ पर दोस्तों जितने भी लोगों ने उष्णकटिबंधीय वर्षा वन बताया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। निम्नलिखित में से सबसे अधिक जैव विविधता जो है उष्णकटिबंधीय वर्षा वन में पाई जाती है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आप सभी लोगों से पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रमुख प्रजातियों को दची गमा, सॉरी माफ करिएगा, निम्नलिखित में से किस प्रमुख प्रजातियों को दचीगाम नेशनल पार्क में संरक्षित किया गया है और देखभाल किया जा रहा है? तो आप सभी लोग बताने का प्रयास कीजिए दोस्तों। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो कश्मीर है वहां पर कश्मीरी मृग को जो है हंगल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? हंगल भी कहते हैं। और आप सभी को यहाँ पर ध्यान में रखना है, जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, हंगुल। जी हाँ, हंगुल यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। और कश्मीरी मृग जो होते हैं, मृग मतलब हिरन, तो कश्मीरी मृग है, इन्हें क्या कहा जाता है? हंगल कहा जाता है। तो यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रमुख प्रजातियों को दचीगाम नेशनल पार्क में संरक्षित किया गया है, तो वो आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका चौथा, हंगुल आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आप सभी लोग ध्यान से देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पूछा यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा, देखिए जैव विविध जैव ईंधन के उत्पादन के लिए निम्न में से किस फसल का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोग देखिए, ड्रीम आपका यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर देखिए गन्ना, मक्का, जटरोफा। जी हाँ, जैव ईंधन के उत्पादन के लिए जो है गन्ना, मक्का, जटरोफा, ये तीनों फसलों का उपयोग किया जाता है। तो यहाँ पर जितने भी लोगों ने ऑप्शन नंबर चार को बताया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, सभी विकल्प सही है। ठीक है, उमंग आप सभी लोग देख सकते हैं, उस दिन भी आपका यही आंसर था और यही प्रश्न था। चलिए अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है कि क्लोरोफ्लोरो कार्बन का प्रयोग में नहीं किया जाता है। ये तो रटा होना चाहिए आप सभी को, कितनी बार मैंने बताया है कि क्लोरोफ्लोरो जो क्लोरोफ्लोरो कार्बन का प्रयोग जो है वो आपका किस चीज में नहीं होता है। तो मैंने आपको बताया है कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन जिसे हम लोग कहते हैं सी एफ सी, इसका जो प्रयोग नहीं होता है। दीपक आप सभी लोग देखिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा पहला, पहला वाला आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, मिक्सर और ग्राइडर। ठीक है, बहुत ही एक्साइटिंग प्रश्न है, मजेदार है, जितने भी लोग नहीं जानते जान ले, मिक्सर और ग्लाइडर आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न दोस्तों ध्यान से देखिए, हर एक प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पूरे फोकस के साथ कंसंट्रेट रहिए और हर एक प्रश्न आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से बताने का प्रयास कीजिए। यहाँ पर आपका राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा। भारत ने 2010 और 2020 को दशक के रूप में घोषित किया। अब आप सभी लोग बताने का प्रयास कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है, देखिए मन से पढ़ाई करिए जिससे कि आप सभी को मजा आए। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देख सकते हैं, दूसरा वाला यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, इनोवेशन। जी हाँ दोस्तों, इनोवेशन आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। टाइम बिल्कुल भी मत लीजिए, हर एक प्रश्न बहुत ही अच्छा है और फटाफट बताने का प्रयास कीजिए। 2010 और 20 के दशक के रूप में जो घोषित किया गया, आप सभी लोग देख सकते हैं सजीवन आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यहाँ पर इनोवेशन जिसको नौ मेस कहते हैं, यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि भारतीय रेलवे ट्रेनों को सुरक्षित बनाने के लिए किसके साथ काम कर रहा है।
आप सभी लोग बताने का प्रयास कीजिए दोस्तों, भारतीय रेलवे ट्रेनों को सुरक्षित बनाने के लिए किसके साथ काम कर रहा है? तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है आई सी आई सी ए आर यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों अगला प्रश्न आप सभी लोगों से पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य का राजकीय पशु हाथी नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोग ध्यान दीजिए कि यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका जो पहला वाला है असम, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, असम राज्य का जो राजकीय पशु है वो हाथी नहीं है, हाथी जो है वो झारखंड राज्य का है, ठीक है। और बात करें कर्नाटक और केरल की, तो कर्नाटक का जो राजकीय पशु है वो क्या है आप सभी को बताना है। तो जी हाँ दोस्तों, कर्नाटक और केरल और झारखंड, इन तीनों की बात करें तो ये तीनों किससे रिलेट करते हैं? ये तीनों ऑप्शन नंबर दो, तीन, चार, ये तीनों रिलेट करते हैं हाथी से। हाथी से मतलब कि राजकीय पशु हैं इन तीनों राज्यों के। असम का राजकीय पशु जो है हाथी नहीं है, तो आप सभी को ये चीज ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न आपसे क्या पूछा जा रहा है, ध्यान से देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। नासा के मानव रहित अंतरिक्ष यान जिसे हम लोग कहते हैं जीनो, तो बताइए ये परिक्रमा करते हुए अपने मिशन के पहले चरण को सफलतापूर्वक जो है पूरा किया था। ये चंद्रमा या वरुण या मंगल या आपका बृहस्पति, नासा की बात कर रहा है। नासा की मानव रहित जो अंतरिक्ष यान जूनो है, ये परिक्रमा करते हुए मिशन, अपने मिशन में पहले चरण में ही सफलता पूर्वक पूरा किया था। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है, आप देखिए चंद्रमा रहित, सॉरी मानव रहित की बात कर रहा है। चंद्रमा पर नासा ने कई बार भेजे हैं, मानव रहित नहीं थे उसमें, मानव थे उसमें, जिसमें पहले पहला कदम चंद्रमा पर रखा है नील आर्मस्ट्रांग ने। आप सभी लोग जानते होंगे, बहुत सारी कहानियां इनके बारे में कहीं ना कहीं यूट्यूब के थ्रू या किसी ना किसी किताब में आप लोगों ने जरूर पढ़ा होगा। लेकिन यहाँ पर चंद्रमा तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। मैं उम्मीद करता हूँ यहाँ पर सभी लोग राइट आंसर बताएंगे। जी हाँ, बृहस्पति जो कि सबसे बड़ा ग्रह है आपके <clears throat> आकाशमंडल में, आप सभी लोग देख सकते हैं। ऑप्शन नंबर चौथा वाला यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। जितने भी लोग ऑप्शन नंबर चार वाला सही है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। नासा ने जो है बृहस्पति पर जो है मानव रहित, मतलब मानव उसमें नहीं था, अंतरिक्ष यान जो है जिसका नाम क्या है जूनो, आप सभी को ध्यान में रखना है जूनो को भी, ये उसका नाम है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। कई भाषाओं में सार्वजनिक गीतों की रिकॉर्डिंग के लिए बताइए नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया है। कई भाषाओं में सार्वजनिक गीतों की रिकॉर्डिंग के लिए बताइए किसका नाम Guinness book of world record में दर्ज किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों को पता है बताने का प्रयास करें।
देखिए कंसंट्रेट रहिए, हर एक प्रश्न आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपके चार दिए गए हैं, एक दो तीन चार। यहाँ पर जितने भी लोगों ने चौथा बताया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चौथा वाला ऑप्शन क्या है आपका, पी सुशीला आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। डेवलप करिए आप लोग हर एक। दोस्तों अगला प्रश्न आप सभी लोगों से पूछा जा रहा है कि नेपाल का सबसे लोकप्रिय खेल कौन सा है, बताने का प्रयास कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है ऑप्शन नंबर एक को, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर एक आपका क्या है, फुटबॉल आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। देखिए लोकप्रियता की बात करें तो जैसे भारत में लोकप्रियता किस खेल में सबसे अधिक है, तो क्रिकेट में सबसे अधिक है। बच्चे बच्चे गली क्रिकेट खेलते हैं। यहाँ पर यदि किसी से पूछेंगे कि आपको क्या खेलना पसंद है तो आपको 90% लोग ऐसे मिलेंगे कि क्रिकेट को ही फर्स्ट बताएंगे। लेकिन भारत का जो राष्ट्रीय खेल है वो क्या है, भारत का राष्ट्रीय खेल है हॉकी। लेकिन हॉकी खेलना यहाँ पर लोगों को कम पसंद है। तो यहाँ पर लोकप्रियता की बात हो रही है, यहाँ पर ऐसी बात नहीं की जा रही है कि भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है, नेपाल का राष्ट्रीय खेल कौन सा है। ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि नीति आयोग में नीति से क्या अभिप्राय है। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है ऑप्शन नंबर दो को, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। National Institute for Transforming India, जी हाँ, नीति आयोग में नीति से अभिप्राय क्या है, एन का मतलब नेशनल, आई का मतलब इंस्टीट्यूट और फॉर ए ये मतलब ये जो फॉर आता है आपका इसमें छिपा हुआ रहता है, और ट्रांसफॉर्मिंग, टी का मतलब ट्रांसफॉर्मिंग और आई का मतलब इंडिया। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक पर्यावरणीय समस्या नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं ऑप्शन नंबर जो आपका यहाँ पर तीसरा वाला है, बहुत ही आसान प्रश्न है, वन रोपण। अच्छा बताइए, वन आप लोग यदि लगा रहे हैं तो ये पर्यावरण के लिए नुकसान कहाँ है भैया? ये तो आप सभी को हर वर्ष जो है बताया जाता है कि वन रोपण करिए, मतलब वृक्षों को लगाइए। जितने ज्यादा आप वृक्ष लगाएंगे उतने ज्यादा आपका वातावरण जो है शुद्ध होता रहेगा। ठीक है, तो आप सभी का ऑप्शन नंबर यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा तीसरा वाला, वन रोपण ये किसी भी प्रकार से पर्यावरण के लिए हानिकारक नहीं है। ठीक है, और आप सभी लोग जानते होंगे कि 5 जून को जो है पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, तो ये चीज ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक ऊर्जा परिवर्तक नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है ऊर्जा परिवर्तक, भाप का इंजन, समतल कांच, सोलर पैनल या विद्युत स्तरी। तो यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है ऑप्शन नंबर दूसरे को वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। आखिर समतल कांच जो है इसमें कहाँ ऊर्जा का परिवर्तक होगा? तो यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है समतल परिवर्तक, वो आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है सीडी रोम कंप्यूटर से रिलेटेड है। सीडी रोम एक है माइक्रो प्रोसेसर या स्टोरेज मीडियम या आपका एमपी थ्री फाइल या आपका मैग्नेटिक डिस्क। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों को पता है बताने का प्रयास करें। तो यहाँ पर जितने भी लोगों ने ऑप्शन नंबर दूसरे को बताया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। दुनिया में यहाँ पर स्टोरेज मीडियम आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि किस देश ने भारत के पहले निजी क्षेत्र के मिसाइल सब सिस्टम के साथ जो है हैदराबाद के निकट विनिर्माण सुविधा में भागीदारी की है? तो तीन चीजें बड़ी हैं, आपका यहाँ पर बताना है राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है इजराइल, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ध्यान से पढ़िए, एक स्टोरी क्रिएट करिए, हर एक प्रश्न आपको आसान लगेगा। मिशन रफ्तार परियोजना किसके संचे साझेधत है? रेल यातायात, वायु यातायात, जल यातायात, सड़क यातायात। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है ऑप्शन नंबर पहले को, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, रेल यातायात। जी हाँ, यहाँ पर वायरल यहाँ पर ये प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट है। मिशन रफ्तार परियोजना किसके संजय दत्त है? तो संजय दत्त किसके साझा हुआ है? तो यहाँ पर रेल यातायात आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। खाद्य मछली की नई प्रजातियां पंपा नदी में मिलीलीटर मतलब यदि किस राज्य में है, बताइए मिलीलीटर यह जो है किस राज्य में है? ये दो देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये प्रश्न जो है 2013 में भी एक बार पूछा गया था, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो आसिफ आप सभी लोग देखिए यहाँ पर जुड़े हुए हैं, बताने का प्रयास कीजिए। खाद्य मछली की नई प्रजातियां पंपा नदी में मिली, यह नदी किस राज्य में है? कछुआ आप सभी लोग देखें यहाँ पर जो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका तीसरा वाला जो है यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तीसरा वाला आपका क्या है? केरल आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। देखिए ये तो ऑटोमेटिक ये आप लोग बता सकते हैं, कई बार मैंने बताया कि निम्नलिखित में से जो कौन सा कथन ऐसा है जो भारत की पूंजीगत अभिलाभ कर की सही व्याख्या करता है। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है ऑप्शन नंबर चौथे को, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। सेंस लगाइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक वर्ष के दौरान पूंजीगत परिसंपत्ति की बिक्री से लाभ पर कर। देखिए यदि आप लोग ये सोचकर पढ़ाई करेंगे कि ये प्रश्न मेरे यहाँ मेरे एग्जाम में आने वाला है, तो हर एक प्रश्न को इम्पोर्टेंस दीजिए, आप सभी को मन से भी पढ़ने में फिर मजा भी आएगा और आगे आप सबकी तैयारी भी अच्छे से होती रहेगी और आप लोग का एग्जाम जो है अच्छे से होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फ्लोरो और फौना से संबंधित है मानव और जीव, पक्षी और पशु, पौधे और जंतु और पर्वत और नदियां। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है ऑप्शन नंबर तीसरे को, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। पौधे और जंतु यहाँ पर आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है कि तीरंदाजी निम्नलिखित में से किस नदी, किस देश का राष्ट्रीय खेल है? माफ करिएगा नदी निकल गया था मुझसे।
तीरंदाजी निम्नलिखित में से किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो बहुत ही आसान है दोस्तों, यहाँ पर कुछ लोगों का मानना है चीन और कुछ लोगों का मानना है भूटान। तो बहुत ही आसान है दोस्तों, भूटान आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है ऑप्शन नंबर दो, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएँगे। और भारत की तीरंदाजी एक महिला है जिनके पिताजी जो है रिक्शा चलाते थे और उन्होंने जो है उनकी जो बेटी है उनका नाम क्या है आप लोगों को कमेंट में बताना है, जिन्होंने ओलंपिक में बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया था, ठीक है, 2012 या 2010 में, उनका नाम आप लोगों को कमेंट में बताना है, जो कि तीरंदाजी में भारत का नाम रोशन किया उन्होंने, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, भूटान यहाँ पर आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी लोगों से पूछा जा रहा है, आप सभी लोग बताने का प्रयास कीजिए। आज की इस क्लास का ये लास्ट प्रश्न है, आप सभी लोग बताइए कि जम्मू और कश्मीर का कौन सा गांव राज्य का पहला नकदी रहित गांव बना। चलिए ये प्रश्न बताने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करता हूं कि यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाले क्लास के नोटिफिकेशन आप सभी को आसानी से मिल जाया करें। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ जो है हम आज की इस क्लास को यहीं पर समाप्त करते हैं। यहाँ पर जितने भी लोगों ने बताया है ऑप्शन नंबर पहले को, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। लानूरा यहाँ पर आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। जो जितने भी लोगों ने ऑप्शन नंबर पहले को बताया है वो लोग यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएंगे। आदत तो आप सभी का यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आयुष, रवि, काफी सारे लोगों ने यहाँ पर आंसर बताया है। जितने भी लोगों ने बताया है ऑप्शन नंबर एक को, वो लोग यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। तो इसी के साथ आप लोग एक बार स्माइल करिए और क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। धन्यवाद।